गाइज अगर आपके पास एक वेबसाइट है और आप अपनी वेबसाइट को कंप्लीट कर चुके हैं, गूगल सर्च कंसोल में भी आप अपनी वेबसाइट को गाइज सबमिट कर चुके हैं एंड गाइज फिर भी आपके वेबसाइट में ट्रैफिक नहीं आ रहा है, तो गाइज आपको समझना चाहिए कि मैं क्या गलती कर रहा हूँ एंड मेरी वेबसाइट गूगल में क्यों रैंक नहीं कर पा रही है। जबकि गाइज मैं आर्टिकल भी लिख चुका हूँ, वेबसाइट भी मेरी रेडी है, पेजेस भी मेरे कंप्लीट है, गूगल में मैं अपनी वेबसाइट को सबमिट कर चुका हूँ, फिर भी मेरे जो कीवर्ड्स हैं, जो पेजेस हैं एंड मैं जो आर्टिकल लिख रहा हूँ वो गूगल में क्यों रैंक नहीं कर पा रहे हैं। तो उसके पीछे भी गाइज कुछ कारण हो सकता है, तभी मेरी वेबसाइट गाइज गूगल में रैंक नहीं कर पा रहे। तो आज का गाइज हमारा टॉपिक है कि वेबसाइट में ट्रैफिक बढ़ाने के सबसे अच्छे क्या-क्या तरीके हो सकते हैं। तो उन तरीकों को गाइज आज मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले गाइज जो यहाँ पे आता है वो है गाइज यहाँ पे ट्रेंडिंग टॉपिक की, यानी कि आपको ट्रेंडिंग टॉपिक ही आपको सर्च करना होगा। अब गाइज यहाँ पे बात आती है कि हमें ट्रेंडिंग टॉपिक कहाँ पे सर्च करना होगा। कुछ टूल तो ऐसे होंगे जिनसे हम अपनी वेबसाइट को रैंक करने में गाइज हम आसानी कर सकते हैं, यानी कि गाइज जो ट्रेंडिंग टॉपिक है उनको सर्च करने में गाइज हमें कौन से टूल ऐसे हैं जो हमें हेल्प कर सकते हैं। तो पहले गाइज यहाँ पे आ जाता है आपका गूगल ट्रेंड, यानी कि गाइज ये गूगल का ही टूल है, आप फ्री में यूज कर सकते हैं। आपको यहाँ पे दो तीन कीवर्ड डालने होते हैं, जैसे आप दो तीन कीवर्ड डालोगे तो आपको बता देगा कि उन तीन कीवर्ड में से, उन चार कीवर्ड में से कौन से कीवर्ड में सबसे ज्यादा सर्च वॉल्यूम है, कौन से कीवर्ड आज के टाइम पे ट्रेंडिंग में चल रहा है, कौन से कीवर्ड सबसे ज्यादा गाइस यहाँ पे सर्च हो रहे हैं। तो गूगल ट्रेंड में भी गाइस आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, कोरा में भी गाइस आप चेक कर सकते हैं, आंसर द पब्लिक एक टूल है गाइस, वहाँ पे भी आप चेक कर सकते हैं। तो पहला चीज़ क्या है गाइस, यहाँ पे आपको ट्रेंडिंग टॉपिक को आपको लेना होगा, तभी आपकी वेबसाइट में गाइस ट्रैफिक इंक्रीज होगा। यानी कि हमें अपने वेबसाइट में ट्रैफिक लेने के लिए गाइस काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे इंप्रूव करनी चाहिए। तो फर्स्ट मैंने आपको बता दिया। उसके बाद गाइस यहाँ पे सेकंड आता है कि आपको हाई क्वालिटी ब्लॉग आपको लिखना होगा, यानी कि हाई क्वालिटी कंटेंट जो गाइस आपके यूजर्स को पसंद है, यानी कि आपका जो कॉम्पिटिटर है वहां से भी गाइस आप देख सकते हैं कि आपके जो कॉम्पिटिटर है उनके कौन से हाई क्वालिटी कंटेंट है। तो हाई क्वालिटी कंटेंट पे भी आपको वर्क करना होगा। आपको देखना है कि आपका यूजर आपके जो हाई क्वालिटी कंटेंट है उस पर कितना टाइम यहाँ पे ले रहा है, स्पेंड कर रहा है। अगर आपको लगता है कि आपके यूजर्स गाइज इस वाले आर्टिकल पे ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं तो उसके रिलेटेड ही गाइज आपको वहाँ पे आर्टिकल लिखना होगा। तो आपको क्या करना है गाइज, यहाँ पे टॉप कंटेंट आपको लेना होगा, आपको कीवर्ड भी एनालाइज करना होगा, यानी कि आपको कीवर्ड भी रिसर्च करके डालना होगा, हेडिंग्स आपको प्रॉपर डालना होगा, आर्टिकल को आपको ऑप्टिमाइज करना होगा, यानी कि सारे चीज़ें करके आपको हाई क्वालिटी कंटेंट को बनाना होगा। तब जाके गाइज आपके जो यूजर्स हैं वो आपके उस आर्टिकल पे ज़्यादा टाइम लेंगे, और अगर उस आर्टिकल पे ज़्यादा टाइम लेंगे तो गाइस आपका आर्टिकल गूगल में रैंक होगा। ठीक है, सेकंड भी यहाँ पर हो गया। अब गाइस यहाँ पे थर्ड आता आपकी आपको ऑन पेज एसईओ स्ट्रेटेजी। आपको गाइस ऑन पेज एसईओ को आपको ऑप्टिमाइज करना होगा, यानी कि जैसे यहाँ पे टाइटल टैग हो गया, डिस्क्रिप्शन हो गया, यूआरएल हो गया, मेटा टैग हो गया, इमेज ऑप्टिमाइजेशन हो गया, हेडिंग्स हो गया, पैराग्राफ हो गया, यानी कि जितने भी हमारे आर्टिकल में जो ऑन पेज एसईओ आता है वो गाइज आपको प्रॉपर करना होगा, तभी गाइज गूगल को लगेगा कि आपका जो एसईओ पॉइंट है, एसईओ यहाँ पे स्कोर है वो काफ़ी हाई है एंड काफ़ी अच्छा है, तभी गाइज आपका आर्टिकल है वो गूगल में रैंक होगा। तो ये थर्ड पॉइंट भी गाइज आपको यहाँ पे याद रखना है। उसके बाद गाइस यहाँ पे नेक्स्ट आता है आपका off page SEO. Off page SEO का मतलब गाइस आप लोगों को बैकलिंक क्रिएट करना है। बैकलिंक भी गाइस काफी टाइप का होता है, जैसे गाइस यहाँ पे आ जाता है आपका गेस्ट ब्लॉगिंग हो गया, फ्री डायरेक्टरी सबमिशन हो गया, प्रोफाइल बैकलिंक्स हो गया, कमेंट बैकलिंक्स हो गया। तो आपको भी क्या करना है गाइस, दूसरे की वेबसाइट पे जाके भी गाइस आप कमेंट कर सकते हैं, लेकिन गाइस आपको ध्यान देना है कि उस वेबसाइट का स्पैम स्कोर कितना है एंड उस वेबसाइट का डीए कितना है। तो आपको क्या करना है, जिस वेबसाइट का आपके वेबसाइट से ज़्यादा डीए होगा, हाई डीए होगा, उसी पे गाइस आप लोगों को बैकलिंक क्रिएट करना है। यानी कि आप कमेंट बैकलिंक कर सकते हैं, प्रोफाइल बैकलिंक कर सकते हैं, फ्री डायरेक्टरी सबमिशन वाली वेबसाइट होती है उन पे भी आप बैकलिंक क्रिएट कर सकते हैं। बैकलिंक गाइस काफ़ी पावरफुल होता है, तो हमेशा आपको जब भी आप कोई आर्टिकल लिखते हैं, अपनी वेबसाइट रेडी करते हैं, पेजेस क्रिएट करते हैं, तो साथ ही साथ गाइस आपको ऑफ पेज एसईओ भी करना होगा। यानी कि कुल मिला के आपको क्या करना है, बैकलिंक क्रिएट करना है, अपने वेबसाइट का लिंक किसी दूसरी वेबसाइट पे आपको कनेक्ट करना है जिनका हाई डीए है। तो मैंने आपको बताया कि आप प्रोफाइल बैकलिंक क्रिएट कर सकते हैं, फ्री डायरेक्टली सबमिशन वाले बैकलिंक्स होते हैं उन पे आप लिंक डाल सकते हैं, कमेंट बैकलिंक आप क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद गाइस यहाँ पे नेक्स्ट आता है आपका जीएमबी यानी कि गूगल माई बिजनेस। तो गूगल माई बिजनेस में भी गाइस आपको अकाउंट को क्रिएट करना होगा, यानी कि जो भी आपके डिटेल्स है, आप जो आपकी वेबसाइट है, जो फोटोज हैं, जो वीडियोज हैं, वो भी आपको गूगल माई बिजनेस में गाइस सबमिट करना है। गूगल माई बिजनेस में भी गाइस आपको डिस्क्रिप्शन डालना है, वहां पे जो आपके आर्टिकल्स है, जिस कैटेगरी में आपकी वेबसाइट है उस कैटेगरी के भी कीवर्ड गाइस आपको वहां पे डालना है। उससे भी गाइस हमारी वेबसाइट में काफी अच्छे से ट्रैफिक आता है। तो गूगल माई बिजनेस में भी गाइस आप लोगों को यहाँ पे अकाउंट को क्रिएट करना होगा। उसके बाद गाइस यहाँ पे नेक्स्ट आता है कि आपको अपने ब्लॉग को, अपने आर्टिकल को, अपने वेबसाइट को सोशल मीडिया पे आपको शेयर करना होगा। जैसे गाइस यहाँ पे फेसबुक आ गया, इंस्टाग्राम आ गया, यूट्यूब आ गया, ट्विटर आ गया, काफी सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है गाइस, उन पे आप अपने आर्टिकल्स को गाइस शेयर कर सकते हैं। आपको पता है गाइस सोशल मीडिया कितना पावरफुल है, आप देख पा रहे होंगे आज के टाइम पे गाइस काफी सारे लोग, जो भी लोग यहाँ पे फेमस हो रहे हो किससे हो रहे हैं, सोशल मीडिया से, यूट्यूब से। तो हमें क्या करना है कि जो भी हमारे आर्टिकल्स हैं, जो हमारी वेबसाइट है, जो कंटेंट है, जो हमारी कैटेगरीज है, उनको भी आपको सोशल मीडिया पे शेयर करना है। तो तब जाके गाइस हमारी वेबसाइट में ट्रैफिक आएगा। जितने भी चीजें गाइस आज मैंने आप लोगों के सामने शेयर किया, इन पे गाइस आपको फोकस करना है, इनको आपको फॉलो करना है, इन पॉइंट को आपको नोट करना है एंड डेली आपको इन पे वर्क करना है। अगर गाइस डेली आप इन पे वर्क करते हैं, अच्छे से अगर अपनी वेबसाइट पर आप काम करोगे, मन लगा के काम करोगे, तो डेफिनेटली गाइस आपकी वेबसाइट में एक अच्छा ट्रैफिक आएगा।
आपकी वेबसाइट गाइस गूगल में रैंक करेगी। तो मैंने आपको बताया कि जब आपकी वेबसाइट कंप्लीट हो जाती है तभी आपको अपने वेबसाइट को गूगल में सबमिट करना है, यानी कि गूगल सर्च कंसोल में आपको अपने अकाउंट को क्रिएट करके वहाँ पे साइट मैप को सबमिट करना है। आपके पास जो भी पाँच या छः सात पेजेस हैं उनको आपको सबमिट करना है एंड वेबसाइट को सबमिट करके अपने वेबसाइट को आपको गूगल में रैंक कराना है। तो I hope कि गाइस आप लोगों के समझ में आ गया होगा कि हमें अपने वेबसाइट में ट्रैफिक को इंक्रीज करने के लिए कौन-कौन से चीज़ें हैं जिनको हमें फॉलो करना है, टारगेट करना है, अपनी वेबसाइट को गूगल में रैंक करके अपनी वेबसाइट में ट्रैफिक लेके आना है। तो मैंने आपको बता दिया कि अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करते हैं, टारगेट करेंगे तो आपके वेबसाइट में डेफिनेटली गाइस एक न एक दिन बहुत अच्छा ट्रैफिक आएगा। सो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को भी आपको लाइक कर देना है और चैनल पे गाइस अगर आप नए हो तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना है। एंड गाइस फिर मिलेगा मेरे को और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइस आप लोगों को अपना ध्यान रखना है। जय हिंद, वंदे मातरम।